हमारा टॉपिक है physical quantities. What is physical quantity? Physics की फाउंडेशन ही बेस्ड करती डिफरेंट क्वांटिटीज़ को मेजर करने से। फिज़िक्स का सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप है जो हमारे यूनिवर्स में इर्द गिर्द जो भी हम फिजिकल फिनोमिनास देखते हैं उनको मेजर करते हैं। बट अब सवाल आता है what is not physical quantity? Physical quantity कौन सी ऐसी चीज़ है जो Physical quantity नहीं है? और वो है हमारी फीलिंग्स, यानी हैप्पीनेस एंड सैडनेस। इनको हम ऑब्वियसली मेजर नहीं कर सकते और हम ब्यूटी को मेजर नहीं कर सकते। अब मेजरमेंट के लिए हमें दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक है यूनिट और एक है नंबर। अब अगर मैं Physical quantity की डेफिनेशन दूं तो वो ये होगी, anything which can be measured is a physical quantity. अब हम स्पेस पे नहीं जाते, हम मून पे नहीं जाते, हम अपनी डेली रूटीन में Physical quantity की इंपॉर्टेंस देखते हैं। फॉर एग्जांपल, यहाँ पे आप एक पेन देख सकते हैं और अब मैं इस पेन की लेंथ मालूम करना चाहती हूँ, तो वो मैं कैसे करूँगी? ईजिली मैं एक मेजरिंग स्केल इसके नीचे रखूँगी और मुझे इसकी लेंथ बता देगा। अब क्योंकि मैं लेंथ मेजर कर पा रही हूँ, that means कि ये एक Physical quantity है। अब ये एक Physical quantity है तो, बट इसका यूनिट क्या है? किसी भी नंबर के साथ जब तक हम उसका यूनिट नहीं लिखेंगे वो एक सेंसिबल फिगर नहीं बनेगी। सो लेंथ का यूनिट है मीटर, और अब मैं इजीली कह सकती हूँ कि इसकी लेंथ है वन मीटर या सपोज टू मीटर। और हम नंबर के साथ पूरा मीटर नहीं मैं लिखूंगी, उसका पूरा यूनिट नहीं लिखूंगी, मैं उसके साथ उसका सिंबल यूज़ करूँगी जो कि है एम। अब हम एक और एग्जांपल देखते हैं। आप यहाँ पे एक बॉक्स देख सकते हैं और मैं इस बॉक्स का वेट मालूम करना चाहती हूँ, तो मैं क्या करूँगी, इसको किसी वेइंग बैलेंस पे रख दूँगी और वो मुझे इसका वेट बता देगा। सपोज इसका वेट है फिफ्टी के जी या हंड्रेड के जी। अब क्योंकि हम वेट मेजर कर पा रहे हैं, that means कि ये भी एक Physical quantity है और इसका जो यूनिट है वो है किलोग्राम और जो इसका सिंबल है वो है के जी। सो, अब आप यहाँ पे एक कार देख सकते हैं। मैं जानना चाहती हूँ कार ए यानी इस पॉइंट ए से पॉइंट बी पर ये कार कितनी देर में पहुँचेगी, तो मैं क्या करूँगी, एक स्टॉप वॉच यूज़ करूँगी जो मुझे ईजिली टाइम मेजर करके बता देगी। सो, क्योंकि हम टाइम मेजर कर पा रहे हैं, that means कि ये भी एक Physical quantity है और उसका यूनिट जो है वो है सेकंड और जिसका सिंबल है वो है एस। एक और बहुत क्रूशल Physical quantity है जो पहली सेंचुरीज़ में इतनी इंपॉर्टेंट नहीं थी, जैसे नाइनटीन सेंचुरी में, जितनी twentieth and twenty first century में हो गई है। अब ये जो मोबाइल, जिस मोबाइल में ये वीडियो देख रहे हैं उसमें एक बैटरी है जो उसे कंटिन्यूसली करंट प्रोवाइड कर रही है। अब फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक बैटरी है, वो एक बल्ब के साथ कनेक्टेड है और बैटरी बल्ब को कंटिन्यूसली करंट प्रोवाइड कर रही है। That means कि हम करंट को मेजर कर पा रहे हैं। सो ये एक Physical quantity है और इसका यूनिट जो है वो है एम्पेयर और इसका जो सिंबल है वो है ए।
एक और बहुत इंपॉर्टेंट physical quantity है जो कि है टेम्परेचर, और किसी भी टेम्परेचर को मेजर करने के लिए हम थर्मोमीटर यूज़ करते हैं और इसका जो यूनिट है वो है केल्विन। टेम्परेचर मेजर करने के लिए हम सेल्सियस और फ़ॉरेनहाइट भी यूज़ करते हैं, बट यहाँ पर मैंने केल्विन ली है। अब फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे एक कप ऑफ कॉफ़ी देख सकते हैं। अब इसको मैं इसका टेम्परेचर मेजर करने के लिए इसके अंदर थर्मोमीटर डिप कर दूंगी जो मुझे इसका टेम्परेचर बता देगा। सो, क्योंकि हम टेम्परेचर मेजर कर पा रहे हैं, दैट मीन्स कि ये भी एक physical quantity है। सो, और इसका जो सिंबल है वो है के। अब आप ये जो देख सकते हैं कि मेरे फेस पे कितनी ज़्यादा लाइट पड़ रही है, हम इसको भी मेजर कर सकते हैं और इसके लिए हम यूनिट यूज़ करते हैं कैंडेला और उसका सिंबल है सी डी। अब आप यहाँ पे एक बीकर देख सकते हैं और अगर मैं इस बीकर में कोई भी फ्लूइड डालूं या कोई भी सब्सटेंस डालूं, हम उसकी अमाउंट मेजर कर पा रहे हैं। दैट मीन्स कि ये भी एक physical quantity है और इसका जो यूनिट है वो है मोल और इसका जो सिंबल है वो है एम ओ एल। सो, जितने भी हमने physical quantities डिस्कस की वो है length, mass, time, electric current, temperature, intensity of light, amount of a substance और उनके unit, metre, kilogram, second, ampere, kelvin, candela, mole और आगे उनके सिंबल्स।
अगर ये लेक्चर आप कंप्लीटली देखना चाहते हैं और इसके साथ-साथ बेशुमार एमसीक्यूज़, उनके आंसर्स और एक्सप्लेनेशंस भी हासिल करना चाहते हैं एंड दैट ऑल फ्री, तो अभी गूगल प्ले स्टोर पे जाइए एंड लिखिए Hippo E-Learning Program, हमारी ऐप डाउनलोड कीजिए। ना सिर्फ इसे खुद यूज़ कीजिए बल्कि अपने दोस्त एंड क्लास फेलोज को भी रेकमेंड कीजिए।